आज की इस भागदोड भरी जिंद्गी में लोग अपने कामकाज में इदनी बिजी हो गए हैं कि वो आराम करना भी भूल जाते हैं लेकिन अगर एक्सपर्ट की मानी जाए तो ठकावट को दूर करने के लिए हर व्यक्ति को 6-7 गंटे तक जरूर सोना चाहिए हैं क्यूंकि अगर आप 6-7 गंटे तक आराम करते हैं तो इसके आपको पूरा सरीर सवस्त रहता है और हमारा दिमाग भी सही तरीके से काम करता है में दिंचर्या थाइराइड सरीर में अधिक एसिड बनना आदी तो आज किस वीडियो में हम आपको बताएंगे कुछ ऐसे उपाएं जिन्हें अपना कर आप आसानी से अपनी ठकावट को दूर कर सकेंगे और साथ ही आप पूरे दिन ताजगी से भरे रहेंगे अब अगर आप दिन में कमजोरी या थकान महसूस करते हैं तो इससे छुटकारा पाने के लिए चौकलेट जरूर खाएं क्यूंकि इससे सरीर में तुरंत एनरजी आएगी और साथ ही आपका तनाव भी कम हो जाएगा इसके अलावा सुभे के नास्ते में ताजे फलो का जूस जरूर सामिल करें क्यूंकि ताजे फलो की जूस से थकान कम लगती है और सरीर में उरुजा बनी रहती है इसके अलावा आप निबू का पाने पीने से भी थकान जैसी समस्या से छुटकारा पा सकते हैं इसी के साथ ही आपको बताते चलें कि अपनी डाइट में हरी सबजी जैसे पालक, साग, भिंडी को सामिल करें क्योंकि हरी सबजी खाने से हमारे सरीर में खून की पूर्ती होती है इसके अलावा केई बार खून की कमी और हीमोगिलोविन का इस्तर घटने से भी पूरा दिन ठकावट महसूस होने लगती है यह क्योर एन हल डेस्क रिपोर्ट